हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो में बादाम की क्रीम बनाना सिखाऊंगी। ये बादाम की क्रीम आपकी स्किन वाइटनिंग और स्किन लाइटनिंग में बहुत ज़्यादा मदद करती है। ये क्रीम आपकी स्किन को फेयर, ग्लोइंग, रेडिएंट और स्पॉटलेस बनाती है। और अगर आपके चेहरे पर कोई भी दाग धब्बे हैं, स्पॉट्स है या पिंपल्स के मार्क्स रह गए हैं, वो भी इस क्रीम की मदद से जड़ से ख़त्म हो जाएंगे और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा फेयर और ग्लोइंग हो जाएगी। ये cream skin lightening, skin whitening और एंटी एजिंग में बहुत ज़्यादा मदद करती है और इससे आपको बहुत ज़्यादा और बहुत जल्दी इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि इस आमंड क्रीम यानी कि बादाम की क्रीम को कैसे बनाया जाए। तो इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए 10 से 15 बादाम। और अब हमें इन बादामों को रोज़ वाटर यानी कि गुलाब जल या नॉर्मल पानी में भिगोना है और इसको रात भर के लिए भिगोकर छोड़ना है। और जब सुबह उठकर आप इन बादामों को देखेंगे तो वो कुछ इस तरह दिखेंगे। ये बादाम बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके होंगे और फूल चुके होंगे। तो अब हमें बादाम की क्रीम बनाने के लिए इन बादामों को छीलना है, जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ। और सारे बादामों को अच्छे से छीलने के बाद आपके बादाम कुछ इस तरह दिखेंगे। अब हमें इन बादामों को पीसना है और पीसने के लिए मैं इन बादामों को एक ब्लेंडिंग या ग्राइंडिंग जार में डालकर उसके अंदर थोड़ा सा गुलाब जल डालकर अच्छे से पीस लूँगी। और आपको इन बादामों को तब तक पीसना है जब तक एक स्मूथ पेस्ट ना बन जाए। और अच्छे से बादाम पीसने के बाद आपका बादाम का पेस्ट रेडी है और वो कुछ इस तरह दिखेगा। अब हमें इस बादाम के पेस्ट को छानना है और यहाँ पर मैं छन्नी की मदद से इसको छान रही हूँ ताकि बादाम का जूस यानी कि रस निकल जाए। और अगर आप छन्नी का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप इस बादाम के पेस्ट को किसी कॉटन या मलमल के कपड़े में रखकर अच्छे से निचोड़ लीजिए और बादाम का रस निकाल लीजिए। और बादाम का रस निकलने के बाद अब हमें इस बादाम के रस में एक चम्मच बादाम का तेल डालना है। बादाम का तेल डालने के बाद अब हमें इसके अंदर एक चम्मच विटामिन ई ऑयल डालना है। और अगर आपके पास विटामिन ई ऑयल नहीं है तो आप 3 से 4 विटामिन ई कैप्सूल्स भी यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में अब हमें इस पेस्ट के अंदर एलोवेरा जेल डालना है। और यहाँ पर मैं पतंजलि का सौंदर्य एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ, बट आप कोई सा भी एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं। और एलोवेरा जेल डालने के बाद अब हमें इन सभी इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि एक स्मूथ, क्रीमी और फ्लफी पेस्ट बने।
और सभी इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद आपकी बादाम की क्रीम रेडी है और वो कुछ इस तरह दिखेगी। ये बादाम की क्रीम बहुत ज़्यादा स्मूथ, सॉफ्ट और फ्लफ़ी होनी चाहिए, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। और इसकी कंसिस्टेंसी मीडियम होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा थिक और ना ही ज़्यादा रनी। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इस क्रीम को कैसे स्टोर किया जाए। और इस क्रीम को स्टोर करना बहुत ही आसान है। आप इस क्रीम को किसी भी एयरटाइट कंटेनर में रूम टेम्परेचर पे 10 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। और अगर आप इस क्रीम को फ्रिज में स्टोर कर रहे हैं तो आप इस क्रीम को 25 से 30 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। ये बादाम की क्रीम 100% नेचुरल है और 100% इफेक्टिव है आपकी स्किन को लाइटन, वाइटन और ब्राइटन बनाने के लिए। इस क्रीम के अंदर नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि आपकी स्किन को गोरा बनाते हैं और आपकी डल और ड्राई स्किन को रेजुविनेट करते हैं। ये बादाम की क्रीम आपके dark spots, acne scars, pimples या अनइवन स्किन टोन को भी कम्प्लीटली रिमूव करती है और आपकी स्किन पर से सन टैन, ब्लैक स्पॉट्स और ड्राई और फ्लेकी स्किन को भी हटाती है। ये एक परफेक्ट एंटी एजिंग सोल्यूशन है जिससे कि आपके झुर्रियाँ, सैगिंग स्किन और डल स्किन से आपको छुटकारा मिलता है और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा फेयर, ग्लोइंग और रेडिएंट हो जाती है। तो चलिए अब देखते हैं कि इस क्रीम को कैसे यूज़ किया जाए बेस्ट रिजल्ट्स पाने के लिए। इस क्रीम को यूज़ करना भी बहुत ईजी है। आपको सिर्फ इसको ज़रा सा लेना है और अपनी स्किन पर सर्कुलर मोशन में जेंटली अप्लाई करना है। इस क्रीम को अपने फेस और नेक पर अच्छे से मसाज कीजिए ताकि ये क्रीम आपकी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और आपको बेस्ट रिजल्ट्स दे। और अगर आप इस क्रीम से बेस्ट रिजल्ट्स पाना चाहते हैं तो इसको दिन में दो बार यूज़ कीजिए, एक सुबह और एक रात को सोने से पहले। तो आज के लिए बस इतना ही। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ऐसी बहुत सारी ईजी और effective home remedies देखने के लिए। और सब्सक्राइब करने के बाद आप उस बेल आइकन को दबाना ना भूलें मेरे वीडियोस की रेगुलर और फ्यूचर अपडेट्स पाने के लिए।